जय हिंद, नमस्कार मेरे शेर शेरनियों, लाडलो लाडलियों, स्वागत है आप सभी का अपने YouTube channel commando academy पर। दोस्तों आज का वीडियो स्पेशली WEST BENGAL वाले छात्रों के लिए, क्योंकि बहुत सारे बच्चे कमेंट कर रहे हैं कि सर अब तक WEST BENGAL की कट ऑफ का वीडियो नहीं आया। तो ये स्पेशली WEST BENGAL से जिन बच्चों ने SSC GD की तैयारी की है उन सभी के लिए है। WEST BENGAL से फिजिकली कट ऑफ कितनी जा सकती है, मेडिकल कट ऑफ कितनी जा सकती है और final cut off कितनी जा सकती है, ये उसका एक एनालाइज वीडियो है। साथ ही मैं आप सभी को बता दूं लाडलो, जो भी WEST BENGAL से बिलोंग करते हैं, जिनको लगता है कि हमारा सिलेक्शन हो जाएगा और अगर वो पहले मेडिकल कराना चाहते हैं, यानी प्री मेडिकल टेस्ट कराना चाहते हैं, तो 1 मार्च से हमारी अकेडमी में प्री मेडिकल बैच शुरू हो रहा है, तो आप भी आ सकते हैं, अपना मेडिकल करा सकते हैं लाडलो, ठीक है। अगर आप फिजिकल की तैयारी के लिए आते हैं तो आपका मेडिकल बिल्कुल फ्री है। चलिए शुरू करते हैं कि WEST BENGAL से फिजिकल की कट ऑफ कितनी जा सकती है। मैं आपको बताऊं 2021 में आंकड़े आपके पास में थे, आपको पता है 2021 में पोस्ट ऑफ वैकेंसी कम थी, इस बार पोस्ट ऑफ वैकेंसी ज्यादा है। 2021 में जो पेपर देने वालों की संख्या ज्यादा थी, इस बार कम है। इस बार लगभग 35 लाख बच्चों ने ओवरऑल पेपर दिया ऑल इंडिया में। पिछली बार यह आंकड़ा 50 लाख तक था, यानी कट ऑफ इस बार नीचे जाने के आसार ज्यादा है पेपर के लेवल को देखते हुए भी, तो ऊपर जाने के चांसेस कम है। पिछली बार जो फिजिकल कट ऑफ गई थी वो गई थी 45, कितनी गई थी? 45। यानी कहने का मतलब है कि इस बार जिस भी बच्चे के 73 से आसपास नंबर है, अगर वो जनरल कैटेगरी से है तो फिजिकल के लिए क्वालिफाई हो जाएगा। अगर वही बच्चा उसके 64 नंबर है, अगर वो एस सी एस टी या नक्सल एरिया या लड़की है तो वो भी फिजिकल के लिए लाडलो क्वालिफाई हो जाएगा। अगर आप जनरल कैटेगरी से है तो आपके कितने नंबर होने चाहिए? 73 के आसपास आपके नंबर होने चाहिए। और अगर आप आरक्षण में चाहे S C S T, OBC या गर्ल या नक्सल एरिया या बॉर्डर एरिया, तो फिर आपके 64 नंबर भी अगर है तो आप फिजिकल के लिए क्वालिफाई हो जाओगे। अब मेडिकल कौन कितने नंबर पर क्वालिफाई होगा, तो उसके लिए मैं आपको बता दूं, मेडिकल की जो हाईएस्ट पिछली बार केवल एक नंबर बढ़ी थी, कितने नंबर? एक नंबर। तो मान के चलिए कि इस बार 2 नंबर बढ़ सकती है, यानी इधर 75 कर लीजिए और इधर 66 कर लीजिए, इससे ज्यादा नहीं बढ़ेगी। यानी WEST BENGAL से जो फिजिकल की कट ऑफ आएगी ना, इसमें और मेडिकल कट ऑफ में ज्यादा फर्क आज तक भी नहीं रहा और आगे भी नहीं रहेगा, क्योंकि यहाँ पर जो कट ऑफ रहती है वो नॉर्मल रहती है। फाइनल मेरिट में थोड़ा सी तब्दीली आती है, किस कारण? जिलों के कारण। देखिए पिछली बार BSF की गई थी 54, सीआईएसएफ की 62, एसएसबी की 57, ITBP की 55 और एआर की 56, ये थी हाईएस्ट। और BSF में लो गई थी 48, लड़कियों की गई थी। सीआईएसएफ में गई थी लड़कियों के लिए 54 एसटी कैटेगरी से, एसएसबी की गई थी 51 लड़कियों के लिए, ITBP गई थी 50 और Assam-Riffles की गई थी 52। किसके लिए? लड़कियों के लिए, ध्यान रखना। तो इस बार कितनी जा सकती है इसके बारे में अगर हम बात करें कि मैक्सिमम सर आप एक आंकड़ा बता दीजिए कि कितने नंबर पर हमारा सिलेक्शन हो जाएगा, तो मैं आपको बताऊं कि जिस बच्चे ने इस बार 96 नंबर अगर WEST BENGAL से, अगर वो जनरल कैटेगरी से है, उसके 96 नंबर है, तो उसका सिलेक्शन कोई रोकने वाला ही नहीं है। अब कम से कम कितना अनुमान लगाते हो, तो कम से कम जिस बच्चे के 80 नंबर है, यानी 80 से 96 के बीच में जो बच्चे हैं इनका सिलेक्शन हो जाएगा। 80 के आसपास वालों का सिलेक्शन हो भी सकता है, अगर वो ओबीसी एससी एसटी से तो उनका तो हो सकता है। जनरल कैटेगरी में 80 नंबर पर थोड़ा सा डाउट बना हुआ है, हो भी सकता है और ना भी हो, लेकिन अगर उसके 90 के आसपास नंबर चले गए तो उसका 101% सिलेक्शन हो जाएगा लाडलो। ये फाइनल मेरिट के भी आंकड़े मैंने आपको बता दिए हैं। जय हिंद, जय भारत। अगर आपका कोई भी डाउट रहता है कमेंट बॉक्स खुला है, बताइए।